मात्रे एक फोन कॉल से थर्रा उठा पूरा जिला प्रशासत नमस्कार नियूस पोनेशन देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ साक्षी जा गया से संसनी खेज मामला सामने आ रहा है जहाँ पर महिला सिपाही का शव बरामत किया गया है अब पुलिस ने बताया है कि महिला सिपाही को उसके मंगेतर ने शादी तोड़ने की धम की दी थी पुलिस ने बताया कि महिला सिपाही के जीजा ने उसके मंगेतर को उसके बारे में जूटी बाते बताई थी मृतक महिला सिपाही का नाम विभा कुमारी था उसकी शादी नालंदा के रहने वाले ब्रिज मोहन कुमार से तै हुई थी विभा के जीजा टिंकु कुमार ने अपने दोस्त चेतन्य कुमार के फोन से ब्रिज मोहन को फोन किया टिंकु ने खुद को श्रिवम नाम का दरोगा बताया और ब्रिज मोहन से कहा कि जिस लड़की से आपकी शादी तैह हुई है वो ठीक नहीं है उससे रिष्टा तोड लो इसके बाद ब्रिज मोहन ने विभा को फोन करके संबंधों के बार में पूछा और शादी तोड़ने की धम की दी इससे विभा बहुत आहत हुई और उसने खुद खुशी कर ली पुलिस ने बताया कि विभा के मॉंबाइल का CDR निकालने पर पता चुला कि उसकी आखरी बार अपनी जीजा से बात हुई थी इसके बाद पुलिस एक्शन में आई और ताबर तोड़ कारवाई शिडू कर दी आगे पुलिस ने बताया कि छापे मारी कर टिंकू, चैतन्य और ब्रिज मोहन को गिरफतार कर लिया गया है फिलाल तीनों से पूछ ताच की जा रही है SSP आशीश भारती ने बताया कि विभा के जीजा ने उसे फसाने के लिए जूटी कहानी बनाए विभा और ब्रिज मोहन की शादी तैह होने की बाद से टिंकू नाराज था तो देखे गया पुलिस लाइन में महिला सिपाही विभा कुमारे मृत मिले पुलिस ने मामने का खुलासा किया मृतका के जीजा ने उसके मंगेतर को महिला सिपाही के दूसरे पुलिस कर्मी से संबन्ध होने की जूटी जानकारी थी मंगेतर ने शादी तोडने की धमकी दी इससे आहत होकर महिला सिपाही ने जान दे दी तो देखे बिहार के गया में महिला सिपाही विभा कुमारी ने खुद खुशी कर ली जिसका शव पुलिस बैरक में मिला था विभा को उसकी मंगेतर ब्रिज मोहन कुमार ने शादी तोड़ने की धमकी दी थी जिससे वो बहुत आहद हुई विभा के जीजा टिंकु कुमार ने ब्रिज मोहन को जूटी बाते बता कर विभा के खलाफ साजिश की थी वहीं आपको बताते चले कि टिंकु कुमार ने अपने दोस्त चेतन्य कुमार के फोन से ब्रिज मोहन को बताए कि विभा ठीक नहीं है फिलाल पुलिस टिंकू चतन्य और बिर्जमोहन को गिरफतार कर पूठता शिरू कर दी है कर दो पूठता शिरू कर दी है